दोस्तों, अगर आपको कभी भी अकस्मात Pan Card की ज़रूरत पड़ जाए तो आप अपना जो Pan Card है किस तरीके से ऑनलाइन प्रोसेस से फ्यू मिनट के अंदर बना सकते हो, इसका कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूं। जहां पर आपका जो Pan Card है वो इमीडिएट जारी हो जाएगा, आप इसे डाउनलोड करके कहीं पर भी लगा सकते हो। और आपका जो Pan Card है, अगर आपको पीवीसी कार्ड चाहिए तो वो भी Pan Card आप प्रिंट करके मंगा सकते हो। तो इस Video में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा कैसे आपको अप्लाई करना है। तो इसके लिए आप सभी को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का जो ऑफिशियल पोर्टल है, जहाँ से ई फाइलिंग करते हैं लोग अपना रिटर्न, इसी पोर्टल पर आ जाना है। इसका जो Link है हमने Video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि क्विक Link के सेक्शन में आप सभी को एक ऑप्शन दिया गया है जो कि है instant ई पैन का। तो हमें Pan Card को ही बनाना है, इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि इस प्रोसेस में आप अपना जो Pan Card है वो फ्री में ही बना सकोगे, यानी कि यहाँ पर कोई भी पैसे आपको देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक वार्निंग भी दी गई है कि अगर आपके पास में पहले से कोई Pan Card है तो यहाँ पर दोबारा से आपको अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि एक यूज़र को एक Pan Card केवल ही रखना होता है। वैसे एक से ज़्यादा बनते नहीं है, लेकिन किसी का अगर बहुत पुराना है, जब आधार नहीं बन रहे थे तब किसी ने बनाया, क्योंकि उसका आधार से Pan Card Link नहीं होगा, इसलिए यहाँ पर वो बना सकते हैं। इसलिए गवर्नमेंट की तरफ से वार्निंग दी गई है। तो भाई एक ही बनाना है, नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया गया है get new e pan card का। इसी के साथ में Pan Card बनने के बाद में यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हो। तो पहले ऑप्शन पर ही हमें क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने केवाईसी करने के लिए आप देखोगे कि एक छोटा सा फॉर्म आ चुका है। तो यहाँ पर आप सभी को अपना जो आधार नंबर है वो यहाँ पर इंटर करना है, I confirm that के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद में आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो अब आप देखोगे कि हमारे सामने एक डिक्लेरेशन पेज आ चुका है जिसको आपको रीड कर लेना है और यहाँ पर आपको I read consent के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जनरेट आधार ओटीपी इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर Link होगा उस पर एक वन टाइम पासवर्ड जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर पासवर्ड को इंटर करना है और यहाँ पर I agree के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, कंटिन्यू के टैब पे आपको क्लिक करना है। तो अब आप देखोगे कि हमारे आधार कार्ड पर हमारे जो भी रिकॉर्ड्स थे वो यहाँ पर फेच होकर के आ चुके हैं। हमारी जो फोटो है वो भी आधार के बिहाफ से ही यहाँ पर आ चुकी है, यानी कि जितनी भी इंफॉर्मेशन है इसको हमको मैनुअली फिल करने की ज़रूरत नहीं है। आधार के बिहाफ पर ही हमारा जो Pan Card है वो जारी हो जाएगा। यहाँ पर जो भी चीज़ें ब्लैंक्स है, जैसे कि आप देखोगे कि ईमेल आईडी हमारे आधार पर दर्ज नहीं थी, तो इसलिए यहाँ पर ईमेल आईडी नहीं आई है। तो ऐसा अगर आपके साथ में होता है तो यहाँ पर Link ईमेल आईडी का एक ऑप्शन दिया गया है जिस पर आप क्लिक करके आप अपनी जो ईमेल आईडी है यहाँ पर मैनुअली जोड़ सकते हो। तो यहाँ पर ईमेल आईडी को आपको यहाँ पर फिल करना है और सेंड ओटीपी की टैब पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि एक ओटीपी सेंड किया गया है हमारी मेल आईडी को वेरीफाई करने के लिए, तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको फिल करना है और सबमिट की टैब पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर सबमिट करते ही आप देखोगे कि हमारी जो मेल आईडी है वो भी यहाँ पर वेरीफाई हो चुकी है। आप देखोगे कि वैलिडेटेड यहाँ पर मैसेज शो हो रहा है।
तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, I accept that के ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक कर देना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारे Pan Card को बनाने की जो रिक्वेस्ट है वो हमने यहाँ पर सक्सेसफुली दर्ज कर ली है। तो यहाँ पर आप सभी के सामने ही जो एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेट होकर के आया है, सबसे पहले तो इस नंबर को आप सभी को अपने पास में कॉपी करके रख लेना है और इसी के साथ में आपके Pan Card को बनाने का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। सच में काफ़ी आसान ये प्रोसेस यहाँ पर होता है। इजीली आप अपना जो पैन है वो बना सकते हो। अप्लाई करने के बाद में यहाँ पर Pan Card को अगर डाउनलोड करना है तो अगेन आप सभी को instant e Pan card की जो टैब दी गई है इसी पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन दिखाया गया है डाउनलोड पैन का, तो यहाँ पर ये जो Pan Card है बनने के बाद में आप डाउनलोड यहाँ से कर सकते हो। कभी भी दोबारा भी आपका जो Pan Card है वो खो जाता है तो यहाँ से आकर के आप दोबारा भी अपना जो Pan Card है वो निकाल सकते हो। तो यहाँ पर हम कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अपना जो बारह डिजिट का आधार नंबर है एंटर करेंगे और यहाँ पर आप देखोगे कि कंटिन्यू के टैब पे जैसे मैंने क्लिक किया है तो ओटीपी एक जाएगा वेरीफाई करने के लिए और यहाँ पर हमारे मोबाइल फ़ोन पर जो ओटीपी आया है उसको हम इंटर कर देंगे और कंटिन्यू के टैब पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि जस्ट हमने अभी एक नए Pan Card के लिए अप्लाई किया है, दो चार मिनट भी नहीं बीती हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे कि अभी Pan Card हमारा इन प्रोसेस में है। तो यहाँ पर Pan Card अभी अप्रूव नहीं हुआ है, आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर बताया गया है कि वन आवर आप देखोगे कि मेंशन किया गया है, एक घंटे के बाद में आप अपना जो Pan Card है यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर ये एक घंटा मैक्सिमम बताया गया, उससे पहले ही जनरेट हो जाता है। अगर दस पंद्रह मिनट के बाद में दोबारा से आप आओगे, सेम इसी प्रोसेस से यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए ट्राई करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि जस्ट मैंने दोबारा से भी ट्राई किया है, ओ टी पी आया है, इसको हमने फिल किया है और यहाँ पर आप देखोगे कि अब हमारा जो Pan Card है वो यहाँ पर जनरेट हो चुका है। अब यहाँ पर Pan Card जनरेट होने के बाद में आप सभी के सामने दो ऑप्शन आते हैं। एक तो Pan Card को अगर आपको देखना है तो व्यू का ऑप्शन दिया गया है, इसी के साथ में Pan Card को अगर आपको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड ई पैन का यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर मैंने व्यू e-PAN card के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो Pan Card है वो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर आप सभी से एक पासवर्ड मांगा जाता है जो कि आप सभी को अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है विदाउट एनी सिंबल के यहाँ पर आपको इंटर करना है और आपका जो Pan Card की कॉपी है आप देखोगे कि डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पर ये e-PAN card है, ये आप पूरा पेपर कहीं प्रिंट करके लगा सकते हो। बाकी यहाँ पर आप नीचे की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आप सभी का जो Pan Card है हूबहू आप सभी के सामने उसी तरीके की कॉपी जनरेट होकर के आ चुकी है। तो देखा आपने, इस तरीके से हम अपना जो Pan Card है वो फ्यू मिनट में ऑनलाइन प्रोसेस से बना सकते हैं। अभी जो Pan Card है आपने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के ई फाइलिंग पोर्टल से ऑनलाइन प्रोसेस से बनाया है। आपका जो Pan Card है ओरिजिनल के तरीके से जैसे आपका फिजिकल पैन होता है उसी तरीके से ये भी वैलिड होता है। यहाँ पर आपकी सारी चीज़ें डिटेल में दी गई हैं इस Pan Card पर। बाकी आप देखोगे कि इस पर डिजिटल साइन होकर के भी आपको ये Pan Card मिलता है।
लेकिन अगर आपको इस Pan Card पर अपनी जो फोटो है वो मर्जी की लगानी है, क्योंकि आधार के जरिए यहाँ पर फोटो आई हुई है और इसी के साथ में इसमें आप देखोगे कि सिग्नेचर भी नहीं आए हैं, तो अगर आपको इस Pan Card पर अपने जो सिग्नेचर है वो अपडेट करना है या फिर अपनी जो फोटो है वो चेंज करना है तो वो आप अपडेशन की जो रिक्वेस्ट है वो दे सकते हो। यहाँ से आपका जो Pan Card है इमीडिएट जनरेट हो जाता है। कोई भी अगर आपको बैंक खाता ऑनलाइन प्रोसेस से खोलना है या फिर अगर आप सभी को कोई भी लेन देन करना है तो ये जो Pan Card नंबर है यूज़ करके आप लेन देन कर सकते हो। इवन अगर आपको आईटीआर फाइल करना है तो ये पैन नंबर यूज़ करके आईटीआर भी फाइल कर सकते हो। तो आज का जो वीडियो है आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना और हम मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।